नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और आज हम अपने पड़ोसी देश Bangladesh में जिस तरह के हालात बने हैं, जिस तरह की तस्वीरें आ रही हैं, वो एक भयावह तस्वीरें हैं और बेहद चिंताजनक भी, जो कि भारत उससे लगा हुआ पड़ोसी देश है। तो इस पूरे घटनाक्रम पे ये घटनाक्रम कैसे शुरू हुआ, इसके पीछे क्या कारण रहे और इसका असर भारत हम पर क्या पड़ने वाला है, इस पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान, जो कि पीपल डिस्पैच से जुड़े हुए हैं और अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर लगातार लिखते और बोलते रहे। तो अब्दुल जी, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। पहले तो ये जो पूरा हालात है इसको हम कैसे देखें और इसके पीछे का परिदृ बैकग्राउंड क्या है?
मुकुंद देखिए, उसमें अभी जो Bangladesh में हो रहा है उसको हम बहुत आसानी से इस तरीके से समझ सकते हैं कि एक सरकार थी जो पिछले पंद्रह सालों से लगातार सत्ता में थी और एक तरीके का ब्रॉडर एक समझदारी थी Bangladesh में कि ये सरकार जो है एक तरीके से ऑथोरिटेरियन है, लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ नहीं चलती है, विपक्ष को दबा के रखती है और जो भी इसके खिलाफ बोलता है उसको बेसिकली कुछ ना कुछ आ, किसी ना किसी तरीके से उसको दबाने की कोशिश करती है। एक चीज़ ये थी। दूसरी चीज़ थी कि पिछले जनवरी में वहाँ पे चुनाव हुआ जिसमें Sheikh hasina चौथी बार चुन के आई, लेकिन वो एक ऐसा चुनाव था जिसमें कोई विपक्ष जो था, मेन विपक्ष था, वो पार्टिसिपेट नहीं किया। ओवरऑल जो वोटिंग जो परसेंटेज था वोटिंग का वो भी 40 परसेंट से नीचे, अनऑफिशियली तो कहा जाता है कि 28 परसेंट लोग ही उसमें पार्टिसिपेट किए। तो इस इस माहौल में एक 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 तरीके से कहें लोगों के अंदर गुस्सा था। एक एक बड़ा सेक्शन था Bangladesh में जो Sheikh hasina सरकार से खुश नहीं था और इसीलिए उसके खिलाफ वो एक कहिए कि एक सिचुएशन ऐसा पैदा हुआ, खास करके आरक्षण के खिलाफ जो एक आंदोलन चला, अगर समय मिलेगा तो हम उस पर चर्चा कर सकते हैं। उसके कारण क्या हुआ कि जो छात्रों ने जो आंदोलन शुरू किया उसमें उन उस बड़े सेक्शन को भी भाग लेने का मौका मिला और इस तरीके से एक छोटा आंदोलन एक विशाल आंदोलन के तौर पे कन्वर्ट हो गया। और उसके कारण क्या हुआ कि Sheikh hasina सरकार ने जब उनके खिलाफ एक्शन लिया, जिसमें करीब वो मैंने पूरे पंद्रह दिनों में करीब करीब तीन सौ से ऊपर लोग मारे गए, तो एक वो गुस्सा और बढ़ा और उस गुस्से के बढ़ने के बाद क्या हुआ कि वहाँ की जो व्यवस्था थी वो उसको कंट्रोल करने में असमर्थ रही और फाइनली Sheikh hasina को रिज़ाइन करना पड़ा, देश छोड़ के कहीं और इंडिया में चली गई, भाग जाना पड़ा। और तो ये सिचुएशन पैदा हुआ। पर उसके बाद एक सिस्टम को पूरी तरीके से वहाँ पे कोलैप्स हो गया। चारों तरफ पुलिस बल जो है उसने कहा कि मैं हम जॉब में नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें खतरा है कि जो प्रदर्शनकारी हैं वो हमारे ऊपर हमला कर रहे हैं। तो एक अराजकता की का सिचुएशन क्रिएट हुआ और जिसमें जो आप जिसको आप भयावह सिचुएशन बोल रहे हैं वो बेसिकली उसी का नतीजा है।
जी अब्दुल, जैसे अब एक तो जो स्थिति हम दो तीन दिन पहले फुटेज और जिस तरह से वीडियो सोशल मीडिया पे आने शुरू हुए, वो तो एक स्थिति थी। अभी क्या उसमें कुछ बदलाव है? अभी जो वर्तमान स्थिति है उसमें कुछ सुधार है? Sheikh hasina के रिजाइन होने के बाद क्या लोगों में गुस्सा कम हुआ है? जिस तरह से वो भारत में रुकी हुई हैं अभी फ़िलहाल, तो इसमें कुछ उसके बाद कुछ वहाँ गुस्सा शांत हुआ या अभी भी सड़कों पर स्थिति उसी तरीके की है?
हम्म हम्म। बहुत ही मिक्स्ड रिपोर्ट्स हैं Bangladesh से अभी जो आ रहे हैं। कुछ एरियाज़ में सिचुएशन कंट्रोल में है, खास करके इसलिए क्योंकि जो छात्र आंदोलन लीड कर रहे थे उन्होंने अपनी तरफ से इनिशिएटिव लिया, अपनी तरफ से पहल की और पुलिस और प्रशासन के नहीं होने के बावजूद भी कहीं-कहीं व्यवस्था स्थापित करने की कोशिश की। तो जो भीड़ लूट रही थी सरकारी संस्थानों को, म्यूजियम्स को, Mujibur Rahman के स्टैटू के ऊपर जो अटैक कर रही थी, उस तरह का सिचुएशन एक तरीके से कंट्रोल में है। लेकिन जो Bangladesh के रिमोट एरियाज़ में अभी भी बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पे, जैसे मैंने कहा पहले कहा कि पुलिस एक्टिव नहीं है और पुलिस के एक्टिव नहीं होने के कारण लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन है। तो बहुत जगहों पे हम देख रहे हैं कि अभी भी बहुत सारे संस्थानों पर हमले हो रहे हैं, लूटमार की घटनाएं हो रही हैं। पर ये एक सही बात है कि पिछले दिनों के मुकाबले उसमें कमी आई है, कुछ हद तक व्यवस्था स्थापित हुई है, खासकर तब जब ये बात सामने आई है कि आर्मी ने टेक ओवर कर लिया है, आर्मी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही है लॉ एंड ऑर्डर की, और एक तरीके से पहल भी हुई है कि एक नई सरकार बनेगी, मोहम्मद यूनुस का नाम आ रहा है कि वो इंटरिम गवर्नमेंट लीड करेंगे। तो ये जो सिचुएशन पैदा हुआ है और ख़ास करके छात्रों ने जिस तरीके से पहल किया है, जो प्रदर्शन को लीड कर रहे थे, उसके कारण से कुछ स्तर तक व्यवस्था स्थापित हुई है।
अच्छा, आपने मोहम्मद यूनुस की बात की, उस पर आएंगे, लेकिन पहले हम ये समझना चाहते हैं जो Sheikh hasina और ये पूरा एपिसोड हुआ है इस इलाके में Bangladesh में, और काफ़ी हद तक माना जाता है जो Sheikh hasina का भारत के प्रति थोड़ा नरम रुख रहता है, जो अपोजिशन है वो और कट्टर है, और हमारे आसपास जिस तरह के हिंदुस्तान घिरा हुआ है, एक तरफ श्रीलंका, Bangladesh, नेपाल और फिर ये पाकिस्तान, और इन सब बॉर्डर पे एक तरीके के राज्यों में अस्थिरता होना लगातार, क्योंकि नेपाल में भी कुछ समय समय पर ऐसी चीज़ें होती रही हैं, पाकिस्तान तो शुरू से देखने पीछे हमने श्रीलंका में देखा, और अब ये Bangladesh का होना, ये हिंदुस्तान के लिए क्या चिंता की बात होनी चाहिए या क्या सबक है हिंदुस्तान को, उससे क्या सीखना चाहिए और किस तरह की तैयारी करनी चाहिए?
हम्म। देखिए, कहीं भी स्थिर अस्थिरता होगी हमारे पड़ोस में तो वो ऑफ कोर्स भारत के लिए चिंता का विषय होना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। खास करके आपने जो उदाहरण दिए बाकी दूसरे देशों में, दूसरे देशों में Bangladesh जैसी स्थिति नहीं है, इसलिए क्योंकि जैसा आपने कहा कि Bangladesh में जो सरकार थी, अभी की जो सरकार थी, वो एक तरीके से कहें कि भारत के साथ उसका मित्रतापूर्ण व्यवहार था, लेकिन वहाँ जो अपोजिशन है, जो स्टैब्लिश्ड अपोजिशन है, अब आ, हाँ बीएनपी है या जमात है, वो बेसिकली उनका जो अब तक का अप्रोच रहा है वो खास करके एंटी इंडिया ही रहा है, या अगर हम पूरी तरीके से एंटी इंडिया नहीं कहें तो बहुत फेवरेबल नहीं रहा है इंडिया के पक्ष में।
बीएनपी।
तो अब सिचुएशन कैसा बनता है, किस तरह की सरकार आती है, हम नहीं जानते, पर अभी जो सिचुएशन है वो भारत के लिए फेवरेबल तो नहीं है, ऐसा माना जाना चाहिए। हम ये होप कर सकते हैं कि हो सके कि जो जिस तरीके के सिग्नल्स स्टूडेंट मूवमेंट दे रही है, अगर सरकार वहाँ पे वाकई में एक तरीके की ऐसी प्रोग्रेसिव सरकार बन पाती है तब तो इंडिया को कोई खास दिक्कत होने की बात नहीं है। लेकिन अगर जो एस्टैब्लिश्ड विपक्ष दोबारा से किसी तरीके से सत्ता में आ जाता है या उसका इन्फ्लुएंस बढ़ जाता है, तब भारत के लिए चिंता का विषय हो जाएगा।
अभी और जैसे अब मोहम्मद यूनुस की बात कर रहे थे, एक अंतरिम सरकार बनाने का प्रस्ताव आया है, राष्ट्रपति ने दिया है, उनके साथ और लोगों को जोड़ के एक सरकार चलाने की कोशिश हो रही है, तो उनको हम कैसे देखें? उसका उनका वहाँ पे अंतरिम सरकार चलाना भारत पे कैसा, मोहम्मद यूनुस के बारे में जो लोग नहीं जानते उनको थोड़ा सा ब्रीफ में समझा पाएँ, वो किस तरह के हैं, वो किस तरह से सरकार चलाने की उम्मीद हमें करनी चाहिए उनसे।
देखिए, मोहम्मद यूनुस इकोनॉमिस्ट हैं, नोबेल प्राइज़ विनर हैं, उनका एक्सपीरियंस रहा है प्रशासन में, लेकिन वो प्रशासन बैंकिंग से रिलेटेड रहा है और जिसको हम सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं उस तरह के संस्थानों को चलाने में रहा है। हम नहीं जानते कि क्या वो कैपेबल होंगे Bangladesh जैसे एक बड़े देश को चलाने में प्रधानमंत्री के रूप में या सरकार के प्रमुख के रूप में, ये बहुत क्लियर नहीं है। आ, माना जाता है कि वो एक उदारवादी विचारधारा से संबंध रखते हैं और उनका दुनिया के बहुत सारे देशों से अच्छी उनकी समझ है, उन, उनकी उनका एक तरीके से रसूख अच्छा है। तो अगर उनके अंदर वो राजनीतिक क्षमता है, वो तो सरकार बनने के बाद ही पता चलेगी, लेकिन अभी तक कोई एक्सपीरियंस नहीं है। पर गिवन द फैक्ट कि ज़्यादातर जो छात्र आंदोलन के नेता हैं वो चाहते हैं कि यूनिसी सरकार को लीड करें, क्योंकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड, उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड, उनका अभी तक का जो एक्सपीरियंस है वो उनके ऐसा माना जाता है कि जनता के लिए एक तरीके से नॉन कंट्रोवर्शियल रहेगा और एक तरीके से एक उदार छवि होने के कारण उन उनके ऊपर कोई अपोजिशन नहीं होगा, कोई कोई नहीं होगा।
बेसिकली उनके खिलाफ कोई नहीं होगा, उनका साथ हो चाहे ना हो, लेकिन खिलाफ कोई नहीं होगा, एक सबको साथ लेके चलने वाली स्थिति में यूनिस होंगे।
एग्जैक्ट एग्जैक्टली
तो लेकिन अगर हम अब अभी Sheikh hasina का पूरा एपिसोड वापस अगर देखें, जिस तरीके से वो उनको बहुत कम समय के लिए समय मिला जिससे आप देश छोड़े हैं, और जनवरी में जैसा बता रहे चुनाव में इस तरह के ब्रूटल मेजोरिटी के साथ आना और लंबे समय तक शासन चलाना और एकदम से ऐसी स्थितियां बन जाना, जो आप बता रहे थे ना शुरू में, आपने कहा जो वो एक आंदोलन शुरू हुआ, क्यों हुआ, आरक्षण का सवाल था, वो स्थितियाँ एकदम से इतनी बड़ी कैसे हुई, उसको अगर आप समझा पाएँ, क्योंकि एक लीडर जो अगर हम नंबर गेम में देखें तो सबसे पॉपुलर लीडर दिखती हैं और इतने लंबे समय तक उनके फैमिली का बैकग्राउंड रहा है Bangladesh के मुक्ति आंदोलन में और उन सारी चीज़ों में रहते हुए, और इस तरह की स्थितियाँ क्यों बनी?
हम्म हम्म। हम्म हम्म, हम्म। देखिए हम इसको सिस्टमेटिकली समझ सकते हैं ताकि आसान हो जाए हमारे लिए। जनवरी के चुनाव के बाद से ही एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Sheikh hasina की जो वैधता है, लेजिटिमेसी है, वो एक अंडर क्वेश्चन थी। जैसा हमने पहले कहा कि अनऑफिशियली सिर्फ 28 परसेंट लोगों ने वोट किया, ज़्यादातर अपोजिशन पार्टीज़ ने वोट का बहिष्कार बहिष्कार किया उन्होंने चुनाव में।
और यह अपोजिशन लीडर को जेल में भी डाल दिया गया हर केस में
खालिदा जिया जेल में थी, यूनुस के खिलाफ केस चल रहा है।
मुकदमा।
इसके अलावा बहुत सारे और जो दूसरे तरीके से ट्रेड यूनियन को काम करने का अधिकार नहीं था, वगैरह वगैरह। तो एक तरीके से कहते हैं ना, एक ऑथोरिटेरियन शासन का इमेज के कारण और एक ये विपक्ष के विरोध के कारण जो चुनाव हुए उसमें वोटिंग परसेंटेज बहुत ही कम रहा और इसके कारण से क्राइसिस ऑफ लेजिटिमेसी, उनके लेजिटिमेसी को लेकर क्वेश्चन मार्क्स बने रहे। इसी बीच में Bangladesh में हाई कोर्ट ने एक जजमेंट दिया जिसने 18 में एक जो Bangladesh हसीना सरकार ने ही एक सर्कुलर जारी किया था जिसके तहत सरकारी नौकरियों में आरक्षण जो फ्रीडम फाइटर्स के बच्चों को मिलता था उनको ख़त्म कर दिया था। वो फ्रीडम फाइटर कौन है हम सब जानते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के खिलाफ जब आंदोलन हुआ तो उन उस आंदोलन में जिन लोगों ने भागीदारी की उनके उनको आ, आ, सरकारी नौकरियों में आरक्षण मिलता था तीस परसेंट। और इस पर धीरे धीरे जब बहुत साल हो गए, चालीस पचास साल हो गए, ज़्यादातर जो लोग फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किए वो रहे नहीं, तो वो रिजर्वेशन उनके बच्चों को ट्रांसफ़र हो गया। ये चीज़ Bangladesh में बहुत ही अनपॉपुलर हो गई थी, खास करके जब ये बच्चों को ट्रांसफ़र होने की बात हुई कि ठीक है फ्रीडम स्ट्रगल में जो उन्होंने पार्टिसिपेट किया उनका तो समझ में आता है, लेकिन उनको बच्चों को नहीं मिलना चाहिए, मेरिट के लिए खुलना चाहिए। क्यों? क्योंकि ओवरऑल आरक्षण जो है सरकारी नौकरियों में पचास परसेंट के ऊपर फिफ्टी सेवन परसेंट तक चला गया और ये कोट एंड कोट मेरिट के लिए अच्छा नहीं है। तो 1918 में आंदोलन हुआ और 18 में आंदोलन के बाद सरकार ने कहा कि हम इसको ख़त्म करते हैं, लेकिन इस साल जून में हाई कोर्ट ने उसको दोबारा से स्थापित कर दिया रिजर्वेशन को। और इसके कारण से वहाँ के जो छात्र थे, खास करके जो एक तरीके से कहिए मुख्य यूनिवर्सिटीज़, विश्वविद्यालय ढाका में हो, चिटगांव में हो, रंगपुर में हो या दूसरे इलाकों में, वहाँ के छात्रों ने एक आंदोलन शुरू किया कि हम रिजर्वेशन का विरोध नहीं करते, लेकिन रिजर्वेशन में रिफॉर्म होना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन है और ख़ास करके फ्रीडम स्ट्रगल के में पार्टिसिपेट के बच्चों को जो रिजर्वेशन मिलता है वो ख़त्म होना चाहिए, बाकी रिजर्वेशन रहे लेकिन ये ख़त्म होना चाहिए। सरकार नहीं मानी। वो एक टर्निंग पॉइंट है जिसके कारण से जो पहले से ही जो क्राइसिस ऑफ लेजिटिमेसी सरकार का था, जो गुस्सा था सरकार के खिलाफ, उसको चैनलाइज करने में ये एक महत्वपूर्ण रोल रहा।
तो उसमें ये है ना, जो एक आंदोलन शुरू हुआ स्टूडेंट्स का, एक मूवमेंट, छोटा आंदोलन था, और वहाँ का जो right wing जो था उसने मौका देखा और उसका इस्तेमाल करके और ये पूरी स्थिति
हाँ, उसने मौका देखा, लेकिन एक चीज़ वहाँ पे और और है मुकुंद की right wing को मौका नहीं मिलता अगर अवामी छात्र लीग वहाँ पे जो मेन स्टूडेंट विंग है जो पार्टी से अटैच्ड है, उसने बेसिकली जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगाते हैं, स्टे लगाते हैं, तो उसने कहा कि अब आपकी मांग पूरी हो गई है, अब आप प्रदर्शन ख़त्म कर दीजिए। जब प्रदर्शनकारी नहीं माने तो ऐसा आरोप लगाया जाता है कि पंद्रह या सोलह जुलाई को पूरे देश में कई जगहों पर प्रदर्शनकारी छात्रों के खिलाफ जो सरकारी छात्र संगठन था उसने हमला किया और उस हमले के बाद से छात्रों में गुस्सा बहुत ज़्यादा भड़का और उसका इस्तेमाल जिसने बीएनपी और दूसरे जो शिविर जमात एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स जो हैं वहाँ पे जो आ, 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 जिसको आप कह सकते हो कि जो बहुत पहले भी उनका धार्मिक तौर पे पोलराइजेशन में बहुत Bangladesh में बहुत उनकी भूमिका रही है पहले भी, इलेक्टोरली उतने इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन उनका संख्या बल इतना है कि वो डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकते हैं।
जमाती
उन्होंने उस मौके का इस्तेमाल किया और फिर वो उसमें उस प्रदर्शन को एक तरीके से हिंसक रूप देने में कामयाब रहे। इसके बाद जो सरकार का रिएक्शन था उसने और कह, कह सकते हैं जले में और घी डालने का काम किया और वो फिर जो गुस्सा पहले से था उसको और बढ़ाने का काम किया।
था उस
और तो इसी ये बेसिकली जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है, ये जो चीज़ें हुई उसी का नतीजा हुआ कि Sheikh hasina को फाइनली देश छोड़ के भागना पड़ा।
अब जैसे तो हमने बात कर लीजिए पीछे कैसे कैसे चीज़ें हुई, अभी जो स्थिति है वहाँ पे, इसको हम भविष्य में कैसे देखें, जो आगे चीज़ें कैसे अनफोल्ड हो सकती हैं, क्योंकि हालांकि ऐसे सिचुएशन में चीज़ें इतनी जल्दी जल्दी बदलती हैं, उसको बता पाना या समझ पाना वैसे ही आसान नहीं होता, वो भी दूर से।
हम्म।
तो लेकिन अगर फिर भी हम कोशिश करें तो हमको किस तरफ जाता हुआ दिख रहा है अभी?
हाँ, ये ये बहुत ही अब इस सिचुएशन में बहुत मुश्किल है ये बताना कि क्या होगा, लेकिन दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए, उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि आगे क्या सिचुएशन होगा। पहला ये कि ये जो अंतरिम सरकार बनेगी, चाहे जिसके भी नेतृत्व में बने, उसका कॉम्पोजिशन क्या होगा, क्या उसमें एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स को भी भागीदारी मिलेगी? अगर उसमें भागीदारी मिलती है, जैसे बीएनपी हो या जमात हो या दूसरे सेक्शंस हो, क्योंकि आर्मी चीफ ने जब कहा कि हम सरकार टेक ओवर करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं सरकार की, Sheikh hasina का रेजिग्नेशन के बाद, तो उन्होंने कहा कि सारी पार्टियों से कंसल्टेशन कंसल्टेशन करेंगे इंक्लूडिंग जमात।
तो हम ये अगर जमात जैसे एलिमेंट सरकार में आते हैं तो फिर Bangladesh में, चूँकि Bangladesh की एक हिस्ट्री रही है, अगर हम देखें उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद से right wing इलेक्टोरली बहुत मजबूत नहीं रहा, खास करके रिलीजियस राइट, धार्मिक तौर पे जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट है उसका वोटिंग में उतना सिग्निफिकेंट रोल नहीं रहा, लेकिन वो हमेशा से इन्फ्लुएंशियल रहे हैं पॉलिसीज डिटरमाइन करने में, सक्सेसिव मिलिट्री कूज में उनका रोल रहा है। और अटेम्प्ट Bangladesh को सेकुलर बनना चाहिए कि एक इस्लामिक कंट्री होना चाहिए, उसमें भी उनका बहुत बड़ा रोल रहा है। तो अभी Bangladesh सेकुलर नहीं है, इस्लामिक है, डिस्पाइट इसके कि हम, जैसा मैंने पहले कहा कि जमात का कोई इलेक्टोरल इन्फ्लुएंस नहीं है, लेकिन वो पॉलिसी को इन्फ्लुएंस कर पा रहे हैं। तो अगर वो सरकार में रहते हैं तो फिर Bangladesh को का एक कह सकते हैं बहुत बुरा दौर शुरू हो सकता है। एक दूसरी चीज़ कि जो छात्र आंदोलन इस Sheikh hasina के खिलाफ आंदोलन लीड कर रहा था, क्या वो किसी भी तरीके से इलेक्शन जो होंगे, क्योंकि पार्लियामेंट भंग हो चुका है, राष्ट्रपति ने पार्लियामेंट भंग कर दिया है और Bangladesh के संविधान के अनुसार नब्बे दिनों के अंदर नया चुनाव होना है। तो अगर नया चुनाव होता है और उसमें कोई अल्टरनेटिव पार्टी, क्योंकि Awami league के, के शाखाओं पे हमला हो रहा है, जितने भी अलाइज हैं उनके उनके इवन कुछ लेफ्ट पार्टीज़ के अलाइज के ऊपर भी हमला हमले का रिपोर्ट है।
नेताओं को मारा जा रहा है।
तो ये एक जो मेन पार्टी है और उसके अलाइज हैं जो एक लिबरल सेक्शन को, लिबरल लेफ्ट सेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, अगर उनको हम पूरी तरीके से डेसिमेट करके सिर्फ right wing को ही चुनाव लड़ने में का मौका देते हैं और कोई अल्टरनेटिव ताकत उभर के नहीं आती है, इन छात्रों का इलेक्टोरल कन्वर्जन नहीं होता है, तो फिर इसका मतलब यही होगा कि बीएनपी एकमात्र ऑप्शन है जो कि चुनाव में हिस्सा करेगी और हो सकता है चुनाव जीत भी जाए। तब जैसा मैंने पहले कहा कि यही पहले सिचुएशन, पहला जो सिनेरियो है उसी को एक तरीके से सब्सटेंशिएट करेगा। और आखिरी चीज़ है, क्या Bangladesh में मिलिट्री जो है, क्योंकि मैंने पहले कहा कि अभी तक Bangladesh में बीसियों से ऊपर बार कू का हुआ अटेम्प्ट, कई सालों तक मिलिट्री ने शासन किया है, तो क्या वो क्या स्टैंड लेती है? क्या वो कू करे कू करेगी, दोबारा से सत्ता में हस्तक्षेप करेगी? अभी ऑलरेडी वो चला रही है सरकार, क्या वो कंटिन्यू करेगी? ये तीन चीज़ें हमें ध्यान में रखनी चाहिए।
2009 में भी एक बार कोशिश करी थी उन लोगों ने ऐसी।
हाँ, और इसी वो एक बड़ा कारण था कि Sheikh hasina की सरकार का अथॉरिटेरियन टर्न, क्योंकि उनको लगा कि मिलिट्री के सहयोग से जो रिलीजियस right wing है, जमात है या दूसरे जो हैं, वो हमारी सरकार को हटा देंगे। तो हम तो उन्होंने एक एक रिप्रेशन का एक दौर शुरू किया जिसमें जितने भी लोगों से उनको खतरा था उन सारे लोगों को के खिलाफ उन्होंने एक्शन लिया। और उसमें ऑफ कोर्स जो सच सही ऑपोजिशन होता है उसमें भी वो उसमें उसके ऊपर भी असर पड़ा। और, और आखिरी चीज़ जो हमें देखनी चाहिए वो कि Bangladesh में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है उस कि वहाँ की आर्थिक स्थिति। Sheikh hasina की सरकार में पंद्रह सोल पंद्रह साल से ज़्यादा बीस साल के लगभग एक तरीके से Bangladesh का इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, इकोनॉमिक बदलाव आया है Bangladesh में। लेकिन उस बदलाव से ये तो हुआ है कि Bangladesh इकोनॉमिकली थोड़ा अच्छा हुआ है, उसका कंडीशन बेहतर हुआ है जो 2000 2005 4 6 में था उससे बेहतर है। लेकिन इसके साथ साथ असमानता भी बहुत बढ़ी है। और एक तरीके से कहिए तो जो रोज़गार का जो मुद्दा था वो बहुत एक ताकतवर बहुत स्ट्रांग मुद्दा था। क्यों? क्योंकि रोज़गार तो पैदा हुए Bangladesh में आर्थिक संपन्नता से, लेकिन वो रोज़गार ज़्यादातर रोज़गार वैसे रोज़गार थे जो अनस्किल्ड जिसको कहते हैं, एजुकेटेड यूथ के लिए जो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ता है वो उसके लिए कोई खास रोज़गार पैदा हुआ नहीं और पर उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। और जब तक वो चीज़ रिजॉल्व नहीं होगा कि कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार पैदा करें, कैसे जो ये असमानता Bangladesh में पैदा हुई है कि कुछ लोग बहुत अमीर हो गए और Bangladesh आर्थिक तौर पे बहुत आगे बढ़ गया उनके कारण, लेकिन जो ज़्यादातर Bangladesh की जनता है वो गरीब ही रही या वो बहुत एक कहिए कि छोटे मोटे काम करके अपना गुजारा करने पे मजबूर है, उनकी आय नहीं बढ़ी ज़्यादा। तो ये जो असमानता है अगर वो ऐसी ही रही तो फिर Bangladesh में इससे right wing को ही फ़ायदा होगा।
अब तो दो चीज़ें जो आपकी बातों से समझ में आया भी, एक तो ये जो जो जेन्युइन लोग अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, चाहे ट्रेड अलग अलग समय पे, चाहे मजदूर आंदोलन को लीड करने वाले ट्रेड यूनियन हो या स्टूडेंट्स मूवमेंट्स हो, सरकार ने उन जेन्युइन मूवमेंट को दबाने की कोशिश करी, जिसका असर एक तो ये हुआ, यानी कि अब किसी भी लोकतंत्र में ये नहीं कह सकते जो सड़क के आंदोलन उसको पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाए, अथॉरिटेरियन उसका असर बाद में इस तरह का होता है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
दूसरा, जो आर्थिक सुधार हुए हैं पूरे पूंजीवाद के इस एशिया में खासतौर पर हमें दिख रहा है, जितने भी अनरेस्ट हो रहे हैं आसपास में, उसमें एक बड़ा कारण आर्थिक असमानता है और उसका असर हो रहा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये दो चीज़ें हम पुख्ता तौर पे इस बात में भी कह पा रहे हैं। लेकिन आखिरी में, क्योंकि अब समय भी हो रहा है, कभी और विस्तार से बात करेंगे, एक आखिरी में छोटा सा एलिमेंट, Bangladesh में जो right wing है या देश, किसी भी देश में जो right wing है और वो जब करता है अटैक तो अधिकतर माइनॉरिटी ही उसके निशाने पर होते हैं, चाहे हम श्रीलंका देखें, चाहे यहाँ देखें, चाहे पाकिस्तान देखें।
हम्म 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 हम्म।
तो जब हम ऐसी, और आज हम अपने देश में सोशल मीडिया पे खासतौर पर एक दिख रहा है, जो हमारे यहाँ का जो right wing है वो वहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं उसका इस्तेमाल करके यहाँ के एक माइनॉरिटी सेक्शन को डराने का या उसको टारगेट करने का कोशिश कर रहा है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये कितना खतरनाक या नुकसानदेह हमारी डेमोक्रेसी के लिए, या इस इवेंट के लिए इससे हमें कितना बच के रहना चाहिए?
बिल्कुल मुकुंद, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हमें ध्यान रखना चाहिए। अभी जो सोशल मीडिया पे हो रहा है कि Bangladesh में माइनॉरिटीज़ के खिलाफ रिप्रेशन शुरू हो गया है आ, या रिप्रेशन होता रहा है और और चूँकि ये हो रहा है इसलिए जो लिबरल सेक्शंस इंडिया में ये मुद्दा उठाते हैं कि यहाँ पे माइनॉरिटीज़ के खिलाफ जो चीज़ हो रही है तो यहाँ पे तो उठाते हैं, वहाँ की बात क्यों नहीं करते। ये एक Bangladesh में जो चीज़ें होती हैं या पाकिस्तान में जो चीज़ें होती हैं उसका इस्तेमाल भारत में जो right wing है वो अपने जो कृत्य हैं उसको जस्टिफाई करने के लिए करता है। और हमारे यहाँ के लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि Bangladesh में जो हो रहा है वो गलत है। अगर वहाँ के माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हमला हो रहा है या पाकिस्तान में अगर माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हमला है तो वो भी गलत है। उसी तरीके से गलत है जिस तरीके से इंडिया में अगर माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हमला हो रहा है तो गलत है। तो कहीं की भी माइनॉरिटी हो, अगर वो लोकतांत्रिक देश है, अपने आप को क्लेम करता है, तो उसका पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी यही है कि अपने माइनॉरिटीज़ को बराबर का अधिकार दे, उसको प्रोटेक्ट करे, उसके खिलाफ जो लोग हमला कर रहे हैं उनको, उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं करें। अगर हम ये कहने लगे चूंकि Bangladesh में ये चीज़ें हो रही हैं तो यहाँ पे हो रही हैं तो जस्टिफाइड है, ये बेसिकली एक बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है जिससे हमें बचना चाहिए। कहीं भी माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हमला हो हमें उसके खिलाफ बोलना चाहिए। और Bangladesh में हो रहा है तो हम ऑफ कोर्स बोलते हैं, हमारा काम है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना। उसी तरीके से जैसे इंडिया में अगर माइनॉरिटीज़ के खिलाफ होगा तो उसके खिलाफ बोलेंगे। और इसीलिए एक चिंता का विषय है Bangladesh को ध्यान में रखते हुए खास करके, जैसे हमने पहले बातचीत में भी कहा कि अगर वहाँ के रिलीजियस right wing को किसी भी तरीके से हम लेजिटिमाइज करने की कोशिश करेंगे तो वो बेसिकली उसका रिपरकशन हमारे ऊपर भी पड़ेगा। ये पास्ट में भी हुआ है, उसका हमेशा से एक असर पड़ा है। आ, आ, हमारे पास टाइम नहीं है, लेकिन अगर कभी होगा तो हम डिस्कस कर सकते हैं कि कैसे इंडिया में Bangladesh के माइनॉरिटीज़ के खिलाफ जो अटैक है उसका एक बहुत बड़ा असर है इंडिया की राजनीति पे, खास करके जो बॉर्डर के स्टेट्स हैं उनके ऊपर।
बॉर्डर स्टेट्स हैं,
तो बात लबो लुआब यही है कि जो माइनॉरिटीज़ के खिलाफ जो जो हमले हो रहे हैं Bangladesh में, इसमें कोई डिनाइल नहीं है कि वहाँ पे जमात या दूसरे जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं वो इस, इस मौके का इस्तेमाल करके वहाँ पे माइनॉरिटीज़ को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन वो टारगेटिंग हमारे यहाँ के टारगेटिंग को जस्टिफाई नहीं करता। वो दोनों ही चीज़ें गलत हैं और दोनों के खिलाफ सही नहीं हो सकती।
दो गलत मिलकर सही नहीं हो सकती। तो आखिरी में बस ये चीज़ सवाल रह गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। Sheikh hasina अभी हिंदुस्तान में है, उनको हिंदुस्तान की सरकार ने रहने का जब तक उनको कुछ व्यवस्था नहीं होता, तो आप और दूसरी तरफ अमेरिका ने उनका वीज़ा कैंसिल कर दिया है।
हम्म।
तो अब Sheikh hasina के लिए आगे का सफ़र कैसा होगा, या हिंदुस्तान में ही लंबे समय तक रुकेंगी, या हिंदु, या क्या हिंदुस्तान स्थिति में है उनको लंबे समय रोके और Bangladesh की सरकार जो वर्तमान बनेगी उसकी, क्योंकि एक, एक तरह से एक खिलाफत होगी, या फिर कोई और देश में जाते हुए उनको देख रहे हैं, उनकी उसकी जानकारी कुछ अगर आपने रिपोर्ट्स में देखी हो तो बताएँ।
आ, कोशिश तो यही है कि हसीना लंदन चली जाएं, उनकी फैमिली वहाँ पे है, लेकिन अभी तक यूके की सरकार ने कहा ऐसा जो सिग्नल्स दिए हैं उसमें लगता नहीं है कि फ़िलहाल उनको वीज़ा मिलेगा वहाँ जाने का। तो मुझे लगता है फॉर कुछ दिनों तक या कुछ वीक तक, कितने दिन ये नहीं कह सकते, वो अभी भारत में ही रहने वाली हैं, भारत से बाहर जाने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि यूएस भी बहुत कीन नहीं है उनको अपने रखने का और यूके उतना इंटरेस्टेड नहीं है, तो उनको ऑप्शन खोजना पड़ेगा कि अगर कहाँ जाना है। तो अभी कहना मुश्किल है, पर फिलहाल वो इंडिया में ही रहेंगी।
रहेंगे। ये थे अब्दुल, जिन्होंने अपनी पूरी बातचीत में समझाया जो Bangladesh की आज की जो स्थिति है उसके पीछे क्या कारण है और इसके भविष्य की राजनीति पर क्या असर पड़ेगा, इस पर भी हमने इनसे बातचीत करके समझने का प्रयास किया। तो इनकी बातचीत से जो दो बातें समझ में आई, जो एक आंदोलन जब भी होता है, जब भी कोई सरकार उसको ब्रूटल तरीके से दबाने की कोशिश करती है, तो उसका इस्तेमाल जो भी ऐसे लोग इंतजार में बैठे होते हैं जो सर, चुनी हुई सरकार के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं, वो करते हैं, और उसकी परिणति इसी तरह की, की होती है। दूसरा, जिस तरह से वहाँ माइनॉरिटीज़ पे हमला हो रहा है, उसका इस्तेमाल बाकी जगह के जो दक्षिणपंथी हैं अपने पक्ष में इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको भी पूरी तरह से गलत बताया, क्योंकि दो गलतियां मिलके एक सही नहीं बनता है। तो अभी के लिए बस इतना ही। Bangladesh से जुड़े जो भी बाकी अपडेट होंगे उसके लिए हम इनके पास आते रहेंगे, और इसके अलावा देश और दुनिया के जो भी खबरें हैं और जो भी ज़रूरी खबरें आपके बीच में हम लेके इसी तरीके से आते रहेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।